नमस्कार दोस्तों हमारी चानल टूफएक्ट इचीन में आपका श्वागत है आज का हमारा वीशा है हमेपैथिक मेडसीन निकोलाम के शिंटम सबसे पहले हम आपसे अनुद करेंगे किरिपिया हमने चैनल को लाइक करें शियर करें सबस्क्राइब करें बेल बटन देमारा नई भोलें जिससे कि हमारा अगला वीडियो आपके दिवाजुप से बिलता रहे हमेपैथिक मेडसीन निकोलाम के शिंटम निकोलाम उस्दी रोजाना होने वाले शिंटम उल्टी होने के करन सिर्द में दर्द होना आँखों से कम दिखाए देना पेट में कब्ज बनना आजी रोगों में बहुत ही चमंकारिक तरीके से काम करती है इसके अलाबा यह उस्दी सर्दी लगने पर कमजोड सरीर वाले लिकने पर ते समय सिर्द में दर्द होने के लिए भी काफी लाबकाडी माने गई है विविंद रोगों के लक्षने काधार पर निकोलाम उस्दी का परयोग जैसे सीर से समधित लक्षम, सीर का बहुत ज्यादा भारी सा महसूस होना जैसे कि किसी ने सीर पर भारी वजन सिर को हिलाते समय गर्दन की कसे रुका में करकरहाट होना सुवह उठने पर माथे के उपर के भाग में दबाव सा महसूस होना सुचिवेदी बेदनाय हर चीज बड़ी दिखाई देना आदे सिर बेदर्द होना उपर के होट का फट जाना उपर के होट का फटना आधि लक्षनों में रोगी को निकोला मौजी देने से लाव मिलता है नाख से समझत लक्षन रोगी के नाख का बंद होना बार बार बहुत تेरी से चिके आना सरदी जुकाम के साथ नाख की नोक पर सूजन आने के साथ लाल हो जाना नात की जर्में बहुत तेजी से दर्द जो मात्यक उपर के भाग और कनपेटी तक फैल जाता है। इन सारे लक्षनों का धार पर निकोला मौस्दी का प्रियों करना काफी लापकाडी माना गया है। सांस समझी लक्षन रोगी को सूखी परसान करने वारी खासी होना, सूखी खासी होना, गले कर बैट जाना। रोगी जब खासता है तो उसके अपनी च्छाती में ऐसा लगता है जैसे कि कुछ चूव रहा हो। खासते समय रोगी को अपने दोदो हाथ जांबो पर रखकर खासना पड़ता है। इस तरह के लक्षनों में किसी भी रोगी को नदर आए तो उसे निकोला मोजी देना लावकारी माना गया है। इस तरही रोगों के समझी लक्षन मासिख स्राव का समय से काफी दिनों के बाद आना, और कम अतरा में आना और कम अतरा में आना । इसके साथ ही रोगी इस तरी के सरीर में काफी कमजोरी आना, तता आँकों में जलन होना, पेशाब करने के बाद, और मासिक स्राव के बाद, योनी के, योनी में से स्राव का आना, और अधी लक्षन में रोगी को निकॉला महजी देने से आराम मिलता है, गले से समधित लक्ष रोगी को अपने गले में जक्रिशा महसूस होना, गले में दाइए और छोने से दर्द का होना, रोगी का अपना गला गुर्ता वा सा प्रतीत होना, आधी लक्षनों में रोगी को निकॉला मुर्थी देने से बहुत गार मिलता है, रोगी को अपना अमास से खाली सा महसूस होना, रोगी को भूख नहीं लगना, पाचन सवस्थान में बहुत तेजी सभने वारा दर्द जो कंतर तक फैल जाता है, रोगी को बहुत तेज प्यास लगना, बार बार हिस्खी आना, दूद पीते ही दस्तों का आना, आधी लक्षनों में निकॉला मुर्थी देने से लाव मिलता है, तोचा रोग से समधित लक्षन, रोगी के सरीर पर खास कर गर्दन पर बहुत ज्यादा खुजिली होना, जितनी भी खुजिली कर लो, चैन्स ही नहीं मिलना, इस लक्षनों में रोगी को निकॉला मुर्थी कर्ष्वन कराने से लाव मिलता है, हर दूसरे सब्ता हर साल रोग बढ़ना, और साम के समय रोग कम हो जाना, रोगी को निकॉला मुर्थी की 3X से 6X सक्ति देना काफी लाव कारी माना गया है, हम अपने अगले वीडियो में इशिवात पूल मिश्या पर मत्वुजय काईयों के साथ आपके साहने प्रसुत होंए, धान्यवाद,